हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Marine World में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Maxim loan app से loan Kaise le और इससे जुड़ी सारी जानकारी मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप सभी एक ऐसी ज़िंदगी चाहते होंगे जिसमें किसी भी प्रकार की कोई टेंशन ना हो। दोस्तों, हम खुशी-खुशी अपना जीवन बिताएं, हर कोई यही चाहता है कि हमारी ज़िंदगी में कभी कोई परेशानी ना आए। दोस्तों, हम अपना जीवन आराम से व्यतीत करें, लेकिन दोस्तों हर बार ऐसा नहीं होता है जैसा हम चाहते हैं। दोस्तों, हम कितनी भी कोशिश करें लेकिन हमारे जीवन में कभी ना कभी कोई ना कोई परेशानी ज़रूर आती है जिससे बाहर निकाल पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, कभी-कभी हमारे प-, हमारे सामने पैसों की इतनी समस्या आ जाती है कि उससे बाहर निकाल पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, हमें कहीं से भी पैसे नहीं मिल पाते हैं। हम पैसों का इंतज़ाम करते करते थक जाते हैं, लेकिन हमें कहीं से भी पैसे नहीं मिल पाते हैं। दोस्तों, आज के समय में पैसों का इंतज़ाम कर पाना मुश्किल है। आ, दोस्तों, कोई किसी को पैसे उधार नहीं देता है, सब अपने अपने बारे में सोचते हैं। आ, अगर आपको भी दोस्तों पैसों की ज़रूरत है तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। आ, दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा loan app लेकर आया हूं जो आपकी हर परेशानी दूर कर देगा। दोस्तों, जिस loan app के बारे में मैं बात कर रहा हूँ उस loan app का नाम है Maxim loan App. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Maxim loan App से हमें कितना loan मिलेगा, Maxim loan App से हमें कितने दिनों के लिए loan मिलेगा, इस loan app से loan लेने पर ब्याज की दर कितनी लगेगी, इस loan app से किन किन लोगों को loan मिल सकता है, Maxim loan App से loan लेने के लिए कौन-कौन से Documents की ज़रूरत होगी, इस loan app की क्या-क्या शर्तें हैं, यानी कि क्या-क्या टर्म्स और कंडीशंस हैं, Maxim loan App से loan लेने के क्या-क्या फ़ायदे हैं और Maxim loan App से loan लेने के लिए कैसे अप्लाई करें, इन सभी बातों को आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि Maxim loan App से हमें कितना loan मिल सकता है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस loan app से हमें एक हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपए तक का loan मिल सकता है। इतना loan हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए काफ़ी होता है। आ, दोस्तों, अब हम ये जान लेते हैं कि ये ऐप हमें कितने दिनों के लिए loan देती है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि Maxim loan App से हमें इक्यानवे दिनों से लेकर तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए, यानी कि तीन महीनों से लेकर एक साल के लिए हमें ये loan मिल सकता है। इतना समय loan चुकाने के लिए काफ़ी होता है। आ, दोस्तों, हमारे लिए ये भी जानना बेहद ज़रूरी है कि जिस loan app से हम loan ले रहे हैं उस ऐप पर ब्याज की दर कितनी लगेगी। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि Maxim loan App से loan लेने पर ब्याज की दर आठ से पैंतीस प्रतिशत सालाना लगेगी, यानी कि eight percent to thirty five percent annually लगेगी। आ, दोस्तों, अब हम ये जान लेते हैं कि Maxim loan App से किन किन लोगों को loan मिल सकता है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि Maxim loan App से loan लेने के लिए आप भारत के नागरिक होने चाहिए और आपकी उम्र अठारह साल या इससे ज़्यादा होनी चाहिए, तभी आप Maxim loan App से loan लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें Maxim loan App से loan लेने के लिए कौन-कौन से Documents की ज़रूरत होती है, तो दोस्तों Maxim loan App से loan लेने के लिए आपके पैन कार्ड, आधार कार्ड, आपकी एक सेल्फी, रिसेंट सेल्फी और आपकी बैंक अकाउंट डिटेल्स की ज़रूरत होती है।
दोस्तों, बात करें Maxim loan App से loan लेने के क्या क्या फ़ायदे हैं, तो दोस्तों ये एक 100% ऑनलाइन ऐप है और यहाँ से आप कभी भी loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ से आपको बहुत जल्दी loan मिल जाता है दूसरे ऐप्स की तुलना में। आ, दोस्तों, ये ऐप पूरे भारत में loan देती है। दोस्तों, यहाँ से loan लेने पर ब्याज की दर बहुत ही कम लगती है दूसरे loan ऐप्स की तुलना में। दोस्तों, यहाँ से loan लेने पर आपको बहुत ही कम Documents देने होते हैं और दोस्तों यहाँ पर आपके Documents बिल्कुल सुरक्षित होते हैं, यानी कि Maxim loan App आपके Documents को किसी थर्ड पार्टी के साथ शेयर नहीं करता है। दोस्तों, बात करें Maxim loan App से loan लेने के लिए कैसे अप्लाई करें, तो दोस्तों सबसे पहले आप Maxim loan App को प्ले स्टोर से अपने मोबाइल में डाउनलोड करें। दोस्तों, इसके बाद आप अपने मोबाइल नंबर को इसमें रजिस्टर करें। दोस्तों, इसके बाद आप अपनी basic details Maxim loan app में आप भरें। दोस्तों, इसके बाद जो भी Documents आपको अपलोड करने के लिए कहे जाएंगे वो बेसिक डिटेल्स आप बेसिक Documents आप उसमें अपलोड करें। दोस्तों, इसके बाद आपको loan की अमाउंट को सेलेक्ट करना है। इसके बाद Maxim loan App के ऑफिशियल्स के द्वारा ये वेरीफाई किया जाएगा कि आप loan उतने loan के लिए आप एलिजिबल हैं या नहीं। दोस्तों, अगर आप उतने loan के लिए एलिजिबल होंगे तो loan की अमाउंट को अप्रूव कर दिया जाएगा। इसके बाद loan की अमाउंट डायरेक्ट आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। दोस्तों, इसके बाद आप loan की अमाउंट को अपने तरीके से खर्च करने के लिए स्वतंत्र हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि Maxim loan App से loan कैसे लें और इसके बारे में मैंने आप लोगों को आज के इस वीडियो में डिटेल से बताया है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।